Hello friends, good morning and welcome back to my YouTube channel Monika style two के न्यू Vlog में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो सबसे पहले आप लोग बताइए कि आप लोग कैसे हो। तो आशा करती हूँ कि आप लोग सब लोग अच्छे होंगे, माता रानी की कृपा से बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हो रहा है मॉर्निंग का टाइम और अभी ना कुछ सब्ज़ी वगैरह बनाने को नहीं थी क्योंकि छुट्टियाँ चल रही हैं, बट आज इनको ना अचानक से जाना पड़ रहा है। तो फिर मैंने सोचा कि जल्दी में मैं क्या बना सकती हूँ, तो फिर मैंने यहाँ पे इनके लिए प्याज टमाटर वाली जो चटनी बनती है ना, बहुत से लोग जानते होंगे, बहुत से लोग नहीं जानते होंगे। तो जो लोग नहीं जानते तो वीडियो देख के जान जाएंगे, जो लोग जानते हैं तो वो लोग तो जानते ही हैं। तो बस वही चटनी मैं इनके लिए बना रही हूँ और बाकी बच्चों के लिए खाना मैं बाद में बनाऊँगी क्योंकि इनको अभी लेट हो जाएगा। अगर मैं कुछ मंगाऊँगी फिर बनाऊँगी ना तो काफ़ी लेट हो जाएगा। और रही पूड़ी पराठा की बात, तो वो ये खाते नहीं हैं, तो इसीलिए मैंने सोचा कि चलो यही बना देते हैं, सबसे बेस्ट रहेगा ये। तो देखिए बस यहाँ पे मैं प्याज छील ले रही हूँ सबसे पहले, और फिर इसको जैसा नॉर्मल आप लोग काटते हो ना सब्ज़ी वगैरह छौंकने के लिए, तो बस उसी तरह से मैंने कट कर लिया है। और यहाँ पे मैंने हरा मिर्चा भी काट लिया है और रख दी है कढ़ाई गर्म होने के लिए। और ये अलग से थोड़ा सा तेल, जो कल मैंने पूरियाँ बनाई थी ना तो उसमें तेल बच गया था, तो फिर मैं इसको अलग ही रखती हूँ, एक साथ तेल में नहीं मिलाती हूँ क्योंकि कभी उसमें से ना पूजा के लिए भी लेना पड़ता है। तो देखिए यहाँ पे मैंने तेल हो गया था गरम, डाल दिया जीरा, जीरा के बाद डाल दिया यहाँ पे मैंने प्याज और हरा मिर्चा भी डाल दे रही हूँ साथ में। और इसको अब मैं यहाँ पे अच्छे से भूंज लूँगी, मतलब कि जैसे ये गोल्डन ब्राउन जैसा हो जाए हल्का सा एकदम। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है टमाटर और अब मैं इसमें डाल दूँगी नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब बस थोड़ा सा भूंज लेती हूँ तो बस ये बन के हो जाता है रेडी। तो ये मेरा क्विक वाला नाश्ता भी होता है और कभी-कभी क्विक वाला ये डिनर भी हो जाता है। तो बस यहाँ देखिए चटनी बन चुकी थी, जितनी देर मतलब वो बन भूंज रही थी ना तब तक मैंने यहाँ पे आटा भी लगा लिया। और बस क्योंकि दिमाग में चल रहा है यही कि मुझे जल्दी से खाना रेडी करना है, क्योंकि बिना अगर रेडी नहीं कर पाऊँगी ना तो फिर ये चले जाएंगे, जो कि मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो बस देखिए यहाँ पे फटाफट से मैं बेलने लगी हूँ रोटी। और इस समय परी और विराट की भी आवाज़ें बहुत ज़्यादा आ रही हैं क्योंकि अब छुट्टियाँ चल रही हैं ना, अभी तक तो सिर्फ एक की छुट्टी थी तो कम से कम एक स्कूल जाता था, मगर अब दोनों की छुट्टियाँ चल रही हैं तो दोनों घर पे हैं, तो बहुत ज़्यादा मतलब बदमाशी लड़ाई झगड़ा दोनों में आपस में होता रहता है। तो ये स्पेशली मेरे ही घर में नहीं होता, जिनके घर में भी छोटे बच्चे ऐसे बच्चे होंगे हर एक के घर में होता होगा। तो देखिए यहाँ पे बातों बातों में ना मैंने एक साइड कॉफ़ी भी रेडी कर ली है। और देखिए कितने लोगों के घर में इस तरह से कॉफ़ी बनती है, मतलब क्विक वाली, बिना जो बनाने वाला होता है ना जिसके पास नहीं है, तो कौन-कौन लोग इस तरह से बना के पीते हैं भाई मुझे कमेंट करके ज़रूर बता देना, क्योंकि मुझे कोई शर्म नहीं आती कि मैं इस तरह से आपको दिखा रही हूँ कि अरे लो हम लोग तो ऐसे पीते हैं। भाई देखिए जो है वैसे ही बनाएंगे वैसे ही पियेंगे। तो फ़िलहाल मैं यूँ ही सिंपल सी कॉफ़ी बना के पी लेती हूँ, क्योंकि चाय मुझे नुकसान करती है तो मैंने छोड़ दिया है पीना, और कॉफ़ी ही मैं बना के पी लेती हूँ। और जब कभी मैं कॉफ़ी मेकर ले लूँगी तो वो भी आपके साथ शेयर करूँगी, लेकिन हाँ अभी लेने वाला कोई मेरा विचार है नहीं।
तो बस देखिए कॉफ़ी रेडी हो गई। तो यहाँ पे मैंने इनके लिए सेक दी है रोटी और अब मैं सबसे पहले एक रोटी सेकने के बाद इनको निकाल दूँगी खाना, क्योंकि ये फिर रखी हुई रोटी ठंडी जो होती है, मतलब ठंडी ना भी हो लेकिन अगर रखी हुई आती है तो फिर ये नहीं खाते हैं। तो बस अब मैं इनके लिए निकाल दूँ खाना और बस एक एक रोटी मैं सेकती जाऊँगी और इनको देती जाऊँगी। तो देखिए यहाँ मैं सेक रही थी रोटी तो बिट्टू आ गई। तो देखिए बच्चों के रहने से थोड़ा सा मतलब सर की खपत भी होती है, लेकिन हाँ बच्चे थोड़ा बहुत काम भी कर देते हैं। तो बस देखिए यहाँ पे मैंने बनाई है सारी रोटियाँ और सारी क्या मतलब सिर्फ इनके लिए। और बनाने के बाद फिर मैंने पूरा यहाँ पे अपना किचन जो है तो समेट दिया है, क्योंकि अब मुझे खाना बनाना होगा थोड़ी देर के बाद जब बच्चे खाएंगे, क्योंकि अभी बच्चे फ्रूट्स वगैरह खा चुके हैं तो उनका मन नहीं है खाने के लिए। तो बोले कि मम्मा दोपहर में आप चावल बनाना मटर वाले, तो बिट्टू को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैंने कहा चलो फिर अभी मैं यही कर लेती हूँ और फिर दोपहर की दोपहर में देखा जाएगा। दोपहर क्या वही मतलब कि ग्यारह बारह बजे तक बच्चों को भूख तो लगी आनी है, क्योंकि छुट्टी में जब बच्चे रहते हैं ना तो उनको भूख जल्दी लगती है और ज़्यादा भी लगती है। तो देखिए यहाँ पे बस मैंने अपना किचन कर लिया है साफ़, ऊपर ऊपर जितना भी आटा वगैरह गिरा था, और उसके बाद मैं नीचे लगा ले रही हूँ झाड़ू, क्योंकि कितना भी हम हाथ में उठाने की कोशिश करें लेकिन कुछ बहुत ना देखिए जैसे कि आपको झाड़ू में ही दिख रहा होगा कि थोड़ा बहुत आटा ना नीचे फैल ही जाता है। तो मैंने इसीलिए लगा लिए झाड़ू, बाकी तो पूरे घर का काम खाना बनाने से पहले ही मैं कर चुकी थी, लेकिन अभी यहाँ पे काम किया है ना तो फिर लगता है ना कि अभी किचन मेरा अधूरा सा गंदा सा है। तो देखिए झाड़ू लगाने के बाद फिर मैंने धोए हैं सारे बर्तन और अभी मुझे लगाना था पोछा, लेकिन मैंने नहीं लगाया क्योंकि अभी बर्तन धोती हूँ ना तो कुछ बहुत पानी की छींटें वगैरह नीचे आती रहती हैं, तो इसलिए मैं पोछा पहले नहीं लगाती हूँ। तो बस यहाँ पे मैंने फटाफट से धोए हैं सारे बर्तन जो कि अभी के इनके ही खाने के निकले बनाया है। कुछ कॉफ़ी मैंने भी पी, बच्चों ने कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह पी ना, तो बस वही दो चार छुटपुट बर्तन थे। तो मैंने कहा इसको रखने से अच्छा है कि मैं लगे हाथ धो लूँ, क्योंकि फिर किचन ना थोड़ा सा अगर थोड़ा सा भी बर्तन गंदा रहता तो फिर मैसी सा लगता है। तो इसलिए मैंने देखिए बर्तन धो लिए। उसके बाद मेरा हमेशा वाला काम है कि सिंक धोना मैं कभी नहीं भूलती हूँ और बहुत ही अच्छे से हमेशा ही धोती रहती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मेरा किचन का काम लमसम यहाँ का ख़त्म हो गया और अब मैं लगा लेती हूँ फटाफट से पोछा। तो बस पोछा लगा के मैं जा रही हूँ सीधा नहाने के लिए, क्योंकि अब मुझे नहाने में हो गया है लेट और नहाने में लेट हो जाता ना तो फिर मेरी पूजा में भी लेट हो जाता। तो चलिए बस अभी मैं नहा लेती हूँ और नहाने के बाद मिलती हूँ आपसे। तो देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स मैं नहा धो के रेडी हो गई हूँ, पूजा वगैरह भी हो गया है। उसके बाद देखिए मैं लेके बैठ गई ये कार्डबोर्ड, इसमें एक मेरा वॉलपेपर आया था, वो अभी तक मैंने कहीं पे यूज़ नहीं किया है, लेकिन जब करूँगी तो दिखाऊँगी। तो मैं सोची थी कि क्यों ना इसका कुछ यूज़ किया जाए और मुझे यूज़ में ये समझ में आया कि मुझे चाहिए था एक फ्लावर पॉट की मेरे पास कमी थी, तो मैंने कहा चलो आज इसका फ्लावर पॉट बनाते हैं। तो देखिए बस इस तरह से मैंने इसको कट करा, फिर उसके शेप से मैंने दो नीचे के इस तरह से सर्कल कट कर लिए हैं।
दो इसलिए करा ताकि थोड़ा सा थिकनेस आ जाए, मजबूती आ जाए। तो देखिए दोनों को एक तरह से इस तरह से मैंने चिपका दिया है और अब इसके ऊपर मैं लगा लूँगी साइड में फेविकोल। अगर आपके पास हॉट ग्लू गन है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हो। फ़िलहाल मैंने यहाँ पे फेविकोल का ही यूज़ किया है। और उसके बाद देखिए इस तरह से जो ये था ना ऊपर का, तो इसको मैंने लगा दिया। अब इसको थोड़ा सा हम यहाँ पे सजा लेते हैं। तो सजाने के लिए आप कोई सा भी डिज़ाइन इसमें बना सकते हो और मुझे जो समझ में आया भाई देखिए मैंने वो डिज़ाइन इसमें बना दिया है मिरर से। तो देखिए इस तरह से मैंने पूरा मिरर से इसमें डिज़ाइन कर दिया है। और उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे ले लिया है, ये है वॉल पुट्टी जो होती है ना वो है ये, और उसमें मैंने डाल दिया है फेविकॉल। फेविकॉल के बाद आपको जिस कलर का भी रखना है तो उस कलर से को आप डाल सकते हो। तो मुझे इसको लाइट ग्रे में रखना था इसलिए मैंने यहाँ पे ब्लैक कलर डाला है, और जो कि मैंने बहुत कम डाला है। अभी आपको ये ब्लैक लग रहा होगा लेकिन ये मतलब बहुत कम है। तो चलिए अब इसको पूरा करके मैंने रख दिया है सूखने के लिए। जब तक ये सूखेगा तब तक मैं जा रही हूँ बच्चों के लिए थोड़ा सा मटर के चावल बना लेती हूँ, और जब तक ये सूख जाएगा फिर मैं इसको सैंड पेपर से घिस दूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने इसको सैंड पेपर से घिस दिया, तो इसका कुछ फाइनल लुक निकल के ये आ रहा है। अगर आप इसको और भी किसी कलर में बनाना चाहते हो तो आप उस समय आप जिसमें इसमें कलर ऐड किया था ना, तो आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग इसमें कलर ऐड कर सकते हो। मुझे तो ये बहुत प्यारा लगा है और इसी तरह से देखिए मेरे पैसे भी बच गए, वरना मैं मार्केट से ख़रीद के लेके आती तो बस कुछ इसी तरह से मैं पैसे भी बचा लेती हूँ। तो आई होप कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, और पसंद आया है तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलेंगे आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.